उत्तर प्रदेश में योगी ने स्वीकारा ओवैसी का चैलेंज। उत्तर प्रदेश में 100 सीटों पर लड़ेंगे ओवैसी, सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था वीडियो। सत्ता के सेमीफाइनल में बीजेपी ने फहराया जीत का परचम, पीएम ने दी सीएम योगी को जीत की बधाई, बीजेपी ने जमाया सड़सठ सीटों पर कब्जा। राफेल डील को लेकर सियासत हुई गर्म, शशि थरूर ने बोला बीजेपी पर हमला, कहा भारतीय बिचौलियों को दी गई मोटी रकम। अयोध्या में पहली बार खिला कमल, रोली सिंह ने अयोध्या में फहराया जीत का परचम, बीजेपी ने रामनगरी में दी जोरदार दस्तक। महाराष्ट्र में भारत केमिकल्स प्लांट में हुआ विस्फोट, घटना में कई लोग हुए घायल, तमाम अधिकारी घटनास्थल पर रहे मौजूद। नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। रुक करेंगे खबरों का। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एआईएमआईएम के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी का चैलेंज स्वीकार कर लिया है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि असदुद्दीन ओवैसी देश के बड़े नेता हैं और अगर वो आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए चैलेंज दे रहे हैं तो बीजेपी कार्यकर्ता इसे स्वीकार करेंगे। बीजेपी उत्तर प्रदेश में फिर से सरकार बनाएगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। बता दें कि असदुद्दीन ओवैसी ने हाल ही में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा था कि इंशाअल्लाह योगी को दोबारा उत्तर प्रदेश का सीएम बनने नहीं देंगे। ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। जान लें कि बिहार विधानसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करने के बाद एआईएमआईएम ने उत्तर प्रदेश में साल 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव में 100 सीटों पर लड़ने की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश में आने वाले विधानसभा चुनाव से पहले सत्ता का सेमीफाइनल माने जा रहे जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में बीजेपी ने अपना परचम फहरा दिया है। बीजेपी ने शानदार जीत हासिल करते हुए सड़सठ सीटों पर कब्जा जमाया है। इस बम्पर जीत पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बधाई दी है। वहीं गृह मंत्री अमित शाह ने भी सीएम योगी और बीजेपी संगठन को जीत के लिए शुभकामनाएं दी हैं। बता दें, प्रधानमंत्री मोदी ने यूपी में हुए जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में बीजेपी को जीत पर बधाई देते हुए ट्वीट किया और लिखा कि यूपी जिला पंचायत चुनाव में बीजेपी की शानदार जीत विकास, जनसेवा और कानून के राज के लिए जनता जनार्दन का दिया हुआ आशीर्वाद है। इसका श्रेय मुख्यमंत्री योगी जी की नीतियों और पार्टी कार्यकर्ताओं के अध्यक्ष परिश्रम को जाता है। यूपी सरकार और बीजेपी संगठन को इसके लिए हार्दिक बधाई। देश में 16 जनवरी से शुरू हुई वैक्सीनेशन ड्राइव के तहत अब तक कोरोना वैक्सीन के 35 करोड़ डोज लगाए जा चुके हैं। बता दें, भारत ने करीब 170 दिनों में ये आंकड़ा पार कर लिया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि अब तक 35 करोड़ लोगों को टीके लगाए जा चुके हैं। सिर्फ शनिवार को ही सत्तावन लाख से ज्यादा लोगों को वैक्सीनेट किया गया। इनमें से 18 से 44 साल के 28 लाख से ज्यादा लोगों को पहला और 3 लाख से ज्यादा लोगों को दूसरा डोज दिया गया। कोविन पोर्टल के मुताबिक रात 11 बजे तक तिरसठ लाख से ज्यादा लोगों को टीका लग चुका था। वहीं सैंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में इस एज कैटेगरी को 10 करोड़ लोग पहले ही लगवा चुके हैं टीका। बता दें, आठ राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु, बिहार, गुजरात, कर्नाटक और महाराष्ट्र में ये संख्या 50 लाख से ज्यादा है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, असम, छत्तीसगढ़, दिल्ली, हरियाणा, झारखंड, केरल, तेलंगाना, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, पंजाब, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल में 18 से 44 साल की उम्र के 10 लाख से ज्यादा लोगों को टीका लग चुका है। फ्रांस सरकार की तरफ से राफेल डील की जांच के लिए जज की नियुक्ति के बाद से भारत में सियासत अब तेज हो गई है। बीजेपी और कांग्रेस के नेताओं के बीच जुबानी जंग भी लगातार जारी है। इसी कड़ी में कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने भी इस डील को लेकर सिलसिलेवार ट्वीट कर बीजेपी पर हमला बोल दिया है। उन्होंने बीजेपी से सवाल किया है कि आखिर 126 राफेल जेट की डील को घटाकर 36 क्यों कर दी गई। उन्होंने कहा कि बीजेपी दावा कर रही है कि एक तरफा फैसला नहीं था, बल्कि सेना की मांग के अनुसार लिया गया फैसला था। लेकिन मैं पूछना चाहता हूं कि जब 126 राफेल जेट की डील हुई थी तो इसे घटाकर 36 क्यों कर दी गई। उन्होंने कहा कि फ्रांस की जांच के अनुसार French aircraft manufacturer Dassault Aviation ने डील को पक्की करने के लिए भारतीय बिचौलियों को मोटी रकम दी है। उन्होंने कहा कि दसॉल्ट एविएशन का दावा है कि उसने 50 विमानों के लिए सुशेन गुप्ता से डील की थी। आधिकारिक अकाउंट में इसे गिफ्ट फॉर क्लाइंट बताया गया है। अयोध्या में जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव में पहली बार कमल खिला है। इसके पहले कभी भी अयोध्या में बीजेपी का जिला पंचायत अध्यक्ष नहीं रहा। बता दें, शनिवार को हुए चुनाव में बीजेपी की रोली सिंह ने पहली बार अयोध्या में कमल खिलाया है। वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी से पूर्व मंत्री आनंद सेन की पत्नी इंदु सेन अपना परंपरागतम भी सहेज नहीं सकी, जबकि कांग्रेस और बीएसपी ने वॉक ओवर दे दिया। अयोध्या में कमल खिलने के पीछे शतरंज की वो बिसात है जिसकी बदौलत मोहरों को ऐसा उलटफेर हुआ कि अयोध्या में बीजेपी ने पूरा बाजार द्वितीय से जिला पंचायत सदस्य बनी रोली सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया था। रोली सिंह आलोक सिंह रोहित की पत्नी है। उनकी गिनती बड़े ट्रांसपोर्टरों में होती है। यहाँ ये जानना भी जरूरी है कि रोली सिंह से ज्यादा दावेदारी इंद्रभान सिंह की थी, जो लंबे समय से बीजेपी से जुड़े हुए हैं और चुनाव भी लड़ते रहे हैं। इसीलिए टिकट को लेकर बीजेपी में कुछ दिनों तक माथापच्ची भी चलती रही और उसके बाद आखिरकार रोली सिंह को बीजेपी जिला पंचायत अध्यक्ष का प्रत्याशी बनाया गया। ये दाव इतना सही निकला कि बीजेपी ने रामनगरी अयोध्या में अपनी जोरदार दस्तक दे दी।
महाराष्ट्र के पालघर जिले में शनिवार देर रात भारत केमिकल्स प्लांट में अचानक विस्फोट हो गया। इस घटना में कई लोगों के घायल होने की खबर भी सामने आ रही है। सूत्रों से पता चला है कि घायलों को जिले के नजदीकी थुंगा अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दें, दमकल की गाड़ियां मौके पर घटनास्थल पर पहुंची। वहीं भारत केमिकल्स प्लांट महाराष्ट्र के पालघर जिले के बोईसर तारापुर औद्योगिकी क्षेत्र में स्थित है। तमाम अधिकारी भी घटनास्थल पर मौके पर पहुंच गए, लेकिन अभी तक विस्फोट के सही कारणों का पता नहीं चल पाया है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.